यह जमू से स्रीनगर यह जो डिस्टन्स है इसके लिए हम तीन मार्ग बना रहे हैं उसमें से यह लाइफलाइने जमू और स्रीनगर की लिए टोटल 245 किलोमेटर के आती है इसमें 200 किलोमेटर का क्याम हो गया है इसमें से आज एक टनिल कामने ब्रेक्ट्रू किया है जो बाकी तीन टनेल यह आने वाले अगले साथ के अगले साथ के अगले साथ तक हो जाएगी और एट टनेल है जो अभी टाटा को दी है उसको टाइम लगेगा और यह पूरा होने के बाद यह रोड जो है डिस्तर जो है क्योशी से की तीन में कवना जाएं डाई से कट रा से जो रोड मिलता है विच में वहां से डारिक डिलि जा सकेंगे तब इसे से कट घृटे से मुंबई तो नैचरली यह लाइफ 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 लाइन जो है इससे जम्मु कश्मीर के सोशल एकोनोमिक ग्रोफ में फाइदा हो एक हमारे अधिर निया इंचायत की चैर्मन ने मांकी थी हम इसके नीचे में जगह हैं वहां यहां के लोगों को रोजगार मिलना चाहिए इसके ताकि वह जगह से कम से कम पाच्छे सो लोगों को इस चेतर के रोजगार मिलेगा दूसरा अभी मैंने इंक्वारी की जो टनल का मैनेजमेंट जिनका है उनने का 99% साफ हमने यही के लड़कों को रोजगार दिया हम हर बार यह कोशिश कर रहे कि आज भी टनल के कामों में य यह रोड बनने के बाद और यह रोड इंफ्रास्ट्रक्चर दो साल के बाद जो टूरिस्ट है उसकी संक्या चार गुना बढ़ेगी और रिसॉर्ट बढ़ेंगे रेस्टरान बढ़ेंगे और टूरिजम ऐसा क्षेतर है इसमें 49% इंवेस्टमेंट होती है तो रोजगार मेरा इश्वास है कि यह रोड अच्छे बनने के कारण पूरे यहां डेवलप्मेंट हो जाएगी रोजगार मेलेगा यहां की गरीबी दूर हो जाएगी मैं अक्सर एक बात कहता हूँ अमेरिकन प्रसिडेंट जॉन एप किनेड़ी की अमेरिकन रोड सार नॉट बिकाज अ माइक पिछल रेव प्रवा अच्छी कोट मराल का टर्नल आठ नौ किलो मेटर लंबा ट्रेवल टाइम काम हो जाएगा सुवीदा सुभलत रहेगी इसके अलावा यहां पर रोजगार बड़े प्रेटर बड़े उसके लिए हम यहां लेवेंटर का काम शुरू कर रहे हैं उ से रोजगार भी होगा और तुदिस के लिए एक इंटरेक्शन भी रहेगा